आस राजा शेर एक दिन राजा शेर का मंत्री भालू जंगल में खोष्णा करता है सुनो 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 राजा शेर बहुत दिनों से उदास है जो कोई भी राजा जी को हसाएगा उसे बड़ा इनाम दिया जाएगा आप सभी का स्वागत है आईए और हमारे राजा को हसाईए ये बात जंगल में आख की तरह फैल गई जंगल के सभी जानवर राजा को खुश करने के प्रयास करने लगे सबसे पहले एक हाथी उन्हें खुश करने की कोशिश करता है खाथी अपनी सून से तरह तरह के करतब दिखाता है लेकिन राजा को हसी नहीं आती फिर बंदर की बारी आती है मैं आपको हसाने की कोशिश करता हूँ राजा जी बंदर अपने बहुत अच्छे अच्छे करतब दिखाता है मगर वह भी हसाने में नाकाम्याब होता है इसी तरह सभी जानवर कोशिश करती है लेकिन किसी को भी काम्याबी नहीं लूटी अंत में नन्नी चीटी की बारी आती है राजा के मंत्री भालू को लगता है लगता है किसी कोई नाम नहीं मिलेगा इतनी छोटी सी चीटी हमारे राजा को कहां से हसाएगी जब अच्छे अच्छे बड़े बड़े जानवर नहीं हसा पाए तो ये चीटी क्या हसाएगी तभी चीटी कुस्से में लाल होकर राजा के नज़दी काती है और कहती है देखिए राजा जी, बहुत हो चुका, मैं आ रही हूँ, आपके पेट पर गुद गुदी करने, आपको तो फिर हसना ही होगा अपनी तरफ गुस्ते में चीटी को आता देख, राजा की हसी निकल पड़ी राजा को हसता देख, सभी जानवर हसने लगे और नाचने लगे, चीटी को भी राजा ने बहुत सुन्दर इनाम दिया